जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग Bsc agriculture entrance exam में पूछे जाने वाले कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं। दोस्तों ये जितने भी क्वेश्चन हैं ये जो है प्रीवियस ईयर के जो है पेपर से लिए गए क्वेश्चन हैं, तो ये क्वेश्चन जो है आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं अगर आप जो है Bsc agriculture entrance exam की तैयारी कर रहे हैं। तो चलिए जो है आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है, कौन सस्य विज्ञान का मूलभूत सिद्धांत नहीं है? तो कौन सा दोस्तों जो है सस्य विज्ञान का मूलभूत सिद्धांत नहीं है? तो यहाँ पे देख लेते हैं, बीज एवं बुआई हेतु प्रयुक्त सामग्री का चुनाव करना, भूमि एवं जल प्रबंध करना, फसलों के लिए उचित अंतराकर्षण क्रियाओं का प्रबंधन, कृषि हेतु जो है पशुओं का प्रबंधन करना। तो इनमें से कौन सा सस्य विज्ञान का मूलभूत सिद्धांत नहीं है? तो ऑप्शन डी हमारा सही हो जाएगा दोस्तों। ये दोस्तों जो है सस्य विज्ञान का मूलभूत सिद्धांत नहीं है। बाकी जितने भी हमारे हैं जैसे हो गया बीज एवं बुआई हेतु प्रयुक्त सामग्री का चुनाव करना, भूमि एवं जल प्रबंध करना, फसलों के लिए उचित जो है कर्षण क्रियाओं का प्रबंध करना, ये सभी जो है सस्य विज्ञान के जो है मूलभूत सिद्धांत हैं। जबकि जो है कृषि हेतु पशुओं का प्रबंध करना जो है हमारा जो है सस्य विज्ञान का मूलभूत सिद्धांत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुदाब का प्रभावी कारक नहीं है। तो वायुदाब का कौन सा जो है प्रभावी कारक नहीं है दोस्तों? तो तापक्रम हो गया, समुद्र तल से ऊंचाई, पृथ्वी का चक्करण और मृदा क्षरण। तो दोस्तों जो है तापक्रम जो है टेम्परेचर है, ये भी जो है वायुदाब को जो है प्रभावित करता है। वायुदाब का मात्रक क्या होता है दोस्तों? तो वायुदाब का मात्रक होता है पास्कल। वायुदाब का मात्रक क्या होता है? तो वायुदाब का मात्रक होता है पास्कल। ठीक है, वायुदाब को जो है कौन से प्रभावित करते हैं? तापक्रम प्रभावित करता है, समुद्र तल से ऊंचाई भी जो है प्रभावित करती है, पृथ्वी का चक्करण जो है ये भी प्रभावित करता है। जबकि मृदा क्षरण जो है इसका जो है वायुदाब से कोई भी लेना देना नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, विश्व मौसम संगठन की स्थापना कहाँ और कब की गई थी? तो दोस्तों जो है विश्व मौसम संगठन की स्थापना कब की गई थी? तो विश्व मौसम संगठन की स्थापना जेनेवा में 1978 में की गई थी। कब की गई थी? तो दोस्तों जो है जेनेवा में 1978 में की गई थी। और दोस्तों न्यू न्यूयॉर्क में हमारा कौन सा है? तो न्यूयॉर्क में दोस्तों जो है कौन सा है? तो न्यूयॉर्क में विश्व व्यापार संगठन है। न्यूयॉर्क में विश्व व्यापार संगठन है जिसकी स्थापना जो है 1980 में की गई थी। ठीक है, न्यूयॉर्क में कौन सा हमारा है? तो न्यूयॉर्क में दोस्तों जो हमारा विश्व व्यापार संगठन है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना जो है न्यूयॉर्क में जो है 1980 में की गई थी। बी हमारा दिया है वाशिंगटन 1978। तो वाशिंगटन में दोस्तों जो है हमारा विश्व बैंक की स्थापना किया गया था। वाशिंगटन में किसका स्थापना किया गया था? वाशिंगटन में विश्व बैंक यानी वर्ल्ड बैंक की जो है स्थापना की गई थी 1978 में। यहाँ पे दिया है रोम, तो रोम में दोस्तों कौन सा है? तो रोम में जो हमारा है विश्व खाद्य संगठन। रोम में कौन सा है दोस्तों? तो रोम में जो है विश्व खाद्य संगठन है। ये सभी जो है आपसे पूछे जाते हैं विश्व खाद्य संगठन, ये सभी आपसे पूछे जाते हैं कि कौन सा जो है और उनका जो है कहाँ पे सेंटर है। ठीक है, तो और उनकी स्थापना जो है कब हुई थी पूछा जाता है। तो ये सभी चीज़ें जो है आप ध्यान रखिएगा। न्यूयॉर्क में हमारा कौन सा है? तो न्यूयॉर्क में हमारा जो है विश्व व्यापार संगठन है। वाशिंगटन में विश्व बैंक है। जेनेवा में दोस्तों जो है विश्व मौसम संगठन है।
और रोम में दोस्तों जो है विश्व खाद्य संगठन है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सूची वन का मिलान सूची सेकंड से कीजिए और दिए गए कोड से सही उत्तर चुनिए। तो एक तरफ जो है हमारा शेड्यूल वन दिया है, दूसरे तरफ शेड्यूल सेकंड दिया है, तो इनमें से दोस्तों जो है हमें मिलान करना है। एक तरफ फसल दिया है और दूसरे तरफ जो है उनके लिए उपयुक्त तापक्रम दिया है। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया है धान, यहाँ पे दोस्तों जो है मिसप्रिंट हो गया है। तो धान के लिए जो है उपयुक्त तापक्रम क्या है, तो धान के लिए उपयुक्त तापक्रम दोस्तों जो है 26 डिग्री सेल्सियस है। तो पहला जो है हमारा जो है ऑप्शन फोर से जो है सही मिलेगा। दूसरा दोस्तों है गेहूँ, तो गेहूँ के लिए जो है उपयुक्त तापक्रम कितना चाहिए, तो गेहूँ के लिए जो है 22 डिग्री सेल्सियस जो है उपयुक्त तापक्रम चाहिए होता है। थर्ड हमारा क्या दिया है, तो थर्ड हमारा है मक्का। मक्का दोस्तों जो है इसके लिए जो है 25 डिग्री जो है तापमान जो है उपयुक्त माना जाता है। चौथा कौन सा है, तो चौथा मूंगफली। मूंगफली के लिए दोस्तों जो है एक ही बचता है 20 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो इसको जो है आप जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि ये जो है पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है दोस्तों यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको बताना है इनमें से कौन सा सही होगा। तो यहाँ पे जो है चार दो तीन एक जा रहा था, तो ऑप्शन ए हमारा जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर क्रियात्मक परिपक्वता के समय फसलों का शुष्क भारत में जो है कितने परसेंट होता है, तो इसको हम लोग देख लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे हमारा कितना हो जाएगा दोस्तों, तो हमारा जो है यहाँ पे ऑप्शन बी सही हो जाएगा। कितना, बीस परसेंट जो है शुष्क भार हो जाता है। बाकी यहाँ पे दोस्तों जो है शरीर क्रियात्मक परिपक्वता के समय फसलों का लगभग जो है सत्तर परसेंट पानी जो है समाप्त हो जाता है और शुष्क भार जो है बीस से तीस परसेंट हो जाता है। कितना हो जाता है, शुष्क भार जो है बीस से तीस परसेंट हो जाता है। बट यहाँ पे ऑप्शन बी हमारा जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सी थ्री पौधों का सही क्रम क्या है। तो सी थ्री पौधों का जो दोस्तों जो है सही क्रम क्या है दोस्तों, तो ऑप्शन जो है हमारा देख लेते हैं, गन्ना, धान, बाजरा, मक्का, बी है मूंगफली, आलू, गेहूँ, सोयाबीन। तो यहाँ पे दोस्तों जो है सी थ्री पौधों का जो है सही क्रम कौन सा होगा, तो सही क्रम दोस्तों जो है मूंगफली भी हमारी जो है सी थ्री पौधा है, गेहूँ भी है, आलू भी है और सोयाबीन भी है। ये सभी दोस्तों जो है सी थ्री पौधे हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जो है सी थ्री पौधों का सही कार्यक्रम क्या जो क्या होगा, तो सही क्रम दोस्तों जो है मूंगफली, आलू, गेहूँ, सोयाबीन जो है ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा। आपसे क्वेश्चन पूछेगा, कुछ फसल दे देगा और पूछेगा इनमें से जो है कौन सा सी थ्री पौधा है, कौन सा सी फोर पौधा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है सी थ्री पौधे कौन कौन से हैं, तो सी थ्री पौधे मूंगफली, आलू, गेहूँ, सोयाबीन, ये सभी दोस्तों कैसे पौधे हैं, तो ये सभी जो है सी थ्री पौधे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब तक पौधों की वृद्धि को प्रभावित करने वाले लगभग कितने कारकों की पहचान की गई है। तो दोस्तों जो है अब तक दोस्तों जो है पौधों की वृद्धि को प्रभावित करने वाले लगभग जो है बावन तत्वों की पहचान हो चुकी है, बावन कारकों की जो है पहचान हो चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है यहाँ पे C six H twelve O six plus six H two O, यहाँ पे six C O two plus six H two O जो है प्रदर्शित करता है। तो ये दोस्तों जो है किसका जो है सूत्र है, तो ये दोस्तों जो है पौधों में जब श्वसन होता है तो श्वसन की सहायता से पौधे जो है कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं, तो उसी का दोस्तों जो है सूत्र है। तो ये किसका है दोस्तों, तो ये जो है पौधे में श्वसन का है। किसका है, तो पौधों में जो है श्वसन का है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दोस्तों, फसल में आर्द्रता प्रतिबल के कारण कोशिका पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो फसल में दोस्तों जो है आर्द्रता जो है प्रतिबल के कारण कोशिका पर क्या प्रभाव पड़ता है, देख लेते हैं। कोशिका का विभाजन जो है प्रभावित होता है, कोशिका फैलाव प्रभावित होता है, कोशिका की मृत्यु दर प्रभावित होती है, कोशिका पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो फसल में आर्द्रता प्रतिबल के कारण कोशिका पर दोस्तों जो है फैलाव होता है, यानी जो है कोशिका का फैलाव जो है प्रभावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दानों में नाइट्रोजन की आपूर्ति किससे होती है? तो दानों में दोस्तों जो है नाइट जो है नाइट्रोजन की आपूर्ति किससे होती है? तो दानों में जो है नाइट्रोजन की आपूर्ति जो है किससे होती है? ए हमारा है पुरानी पत्तियों से, पौधों की जड़ों से, तना से और प्रकाश संश्लेषण से। तो किससे प्रभावित होता है दोस्तों? तो पुरानी पत्तियों से जो है प्रभावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्यान्न वर्ग की फसलों में फूल आने के साथ वृद्धि में रुकावट को कहते हैं। तो खाद्यान्न वर्ग की जितनी भी फसलें हैं उनमें जब फूल आ जाती है तो उसे जो है उनकी वृद्धि क्या होती है, रुक जाती है। तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों? तो उसे हम लोग बोलते हैं परिमित वृद्धि। क्या बोलते हैं? परिमित वृद्धि, यानी जो है वृद्धि जो है रुक जाती है, सीमित हो जाती है, तो उसे हम लोग जो है परिमित वृद्धि बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फसल जो है खरपतवार प्रतिस्पर्धा को कम करने के लिए किस अवस्था पर जो है शाकनाशी का प्रयोग किया जाता है? यानी जो है खरपतवार कम करने के लिए खरपतवार और फसल में जो है प्रतिस्पर्धा जो है भो जो है भोज्य पदार्थों को ग्रहण करने की प्रतिस्पर्धा होती है, उसको कम करने के लिए किस अवस्था पर जो है शाकनाशी का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पे दोस्तों जो है अंकुरण के समय, कल्ले निकलते समय, पौधों में बाल आते समय और प्रथम सिंचाई के समय। तो जो जो है प्रथम सिंचाई के समय जो है शाकनाशी का प्रयोग जो है उचित माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे निम्नलिखित समीकरण में किसकी गणना की जाती है? तो यहाँ पे दिया है ए बराबर जैविक उत्पादन बटे जो है आर्थिक उत्पादन। तो दोस्तों जो है इसकी गणना जो है कब की जाती है? तो ये दोस्तों किसका जो है ये सस्य जो है सस्य सूचक का जो है सूत्र है, ठीक है। किसका सूत्र है? सस्य सूचक का सूत्र है। इसकी सहायता से जो है जो है उत्पादन की गणना की जाती है, जैविक उत्पादन बटे आर्थिक उत्पादन की जो है गणना की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों पर पड़ने वाले विकिरण ऊर्जा का कितने प्रतिशत भाग जो है प्रकाश संश्लेषण का जो है जो है प्रकाश संश्लेषण में काम आता है? 0.50% से दो दशमलव एक zero percent, zero point four two percent से जो है एक दशमलव छः छः परसेंट। तो कितने परसेंट जो है ऊर्जा का जो है भाग प्रकाश संश्लेषण के काम आता है? तो ऑप्शन भी हमारा सही हो जाएगा 0.42% से एक दशमलव छः छः परसेंट तक जो है प्रकाश संश्लेषण में जो है ऊर्जा जो है काम में आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों में पहले निकले पत्तियों की वृद्धि तेज होती है। तो दोस्तों कौन सा होगा? कोशिका विभाजन एवं कोशिका वृद्धि के कारण। तो पौधे से पौधे में पहले निकले पत्तियों की वृद्धि तेज होती है, कोशिका विभाजन और कोशिका वृद्धि के कारण जो है पत्तियों की वृद्धि जो है तेज होती है। तो ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है एजोफिको जो है एजोफिकेशन क्या है? तो दोस्तों जो है एजोफिकेशन जो है एक प्रकार का जो है राइजोबियम बैक्टीरिया जो है भाग लेता है, जो क्या करता है दलहनी फसलों के तनों में पाया जाता है। और ये दोस्तों जो है जीवाणु होते हैं, ये दोस्तों जो है नाइट्रोजन स्थिरीकरण का काम करते हैं। किसका काम करते हैं? तो नाइट्रोजन जो है स्थिरीकरण का काम करते हैं। तो इस तरह से हमारा दोस्तों राइजोबियम बैक्टीरिया द्वारा जो है नाइट्रोजन स्थिरीकृत के रूप में भी माना जाता है। एजोफिकेशन क्या है? एजोफिकेशन वो है जिसमें जो है बैक्टीरिया जो है राइजोबियम बैक्टीरिया जो है नाइट्रोजन स्थिरीकरण का काम करता है। तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? तो उसे हम लोग दोस्तों जो है एजोफिकेशन बोलते हैं। तो ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेती की जाने वाली अधिकतर फसलों के लिए उचित तापक्रम होता है। तो खेती की जाने वाली दोस्तों जो है अधिकतर फसलों के लिए उचित तापक्रम क्या होता है? 30 से 50 डिग्री सेल्सियस, 15 से 40 डिग्री सेल्सियस। तो ऑप्शन दोस्तों जो है हमारा बी सही हो जाएगा। 15 से 40 डिग्री सेल्सियस जो है लगभग सभी फसलों के लिए जो है उपयुक्त तापक्रम जो है माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सनई की रेशे वाली फसल कितने सप्ताह में तैयार हो जाती है? तो सनई की रेशे वाली फसल दोस्तों जो है 10 से 12 सप्ताह में तैयार हो जाती है। कितने सप्ताह में? 10 से 12 सप्ताह में जो है तैयार हो जाती है। तो ऑप्शन सी हमारा जो है सही हो जाएगा। वहीं दोस्तों जो है हरी खाद की फसल कितने में तैयार होती है? तो हरी खाद की फसल दोस्तों जो है डेढ़ माह से दो माह में तैयार होती है। हरी खाद की फसल दोस्तों जो है डेढ़ माह से दो माह में तैयार होती है। हरी खाद हमारे कौन कौन से होगी? जैसे सनई, ढैंचा, लोबिया, ठीक है, ये सभी कैसे हैं? ये सभी दोस्तों जो है हरी खाद की फसलें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फसलों को उगाने में कौन पीएच परास योग्य नहीं है? तो कौन सा पीएच मान है जिस पर जो है फसलों को जो है सही तरह से जो है नहीं उगाया जा सकता? तो यहाँ पे दोस्तों जो है जई के लिए पाँच से सात जो है साढ़े सात दशमलव पीएच होता है, सही है। कपास के लिए छः से साढ़े सात दशमलव पाँच पीएच होता है, ये भी सही है। यहाँ पे दोस्तों जो सेम के लिए जो है गलत दिया है, आलू साढ़े चार से साढ़े छः पीएच मान पर जो है उगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा अकार्बनिक पदार्थ नहीं है? तो इनमें से दोस्तों जो है कौन सा अकार्बनिक पदार्थ नहीं है? तो यहाँ पे दोस्तों जो है मैग्नीशियम, लोहा, आयोडीन, ये सभी कैसे पदार्थ हैं? ये सभी दोस्तों जो है अकार्बनिक पदार्थ हैं। जबकि वसा दोस्तों हमारा कैसा पदार्थ है? वसा जो है कार्बनिक पदार्थ है। वसा कैसा पदार्थ है? वसा दोस्तों जो है कार्बनिक पदार्थ है। बाकी जितने भी हैं वो सभी कैसे पदार्थ हैं? तो वो सभी जो है अकार्बनिक पदार्थ हैं। तो बस दोस्तों जो है आज की इस वीडियो में इतना ही। बाकी बचे हुए क्वेश्चन हम लोग जो है नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।